Good morning friends, I am Ravina Shekhawat and welcome to my YouTube channel Sparking Future S Shekhawat bankers. Friends, as always मैं लेकर आई हूँ आपके लिए एक important current affair सेशन। अगर आपको ये करंट अफेयर सेशन अच्छा लगे then please keep supporting, do subscribe my channel. हमारा आज का पहला क्वेश्चन, सरकारी आन-, सहकारी आंदोलन को मजबूत करने के लिए केंद्र सरकार ने कौन सा मंत्रालय बनाया है? इसके ऑप्शंस हैं एमएसएमई मंत्रालय, कृषि मंत्रालय, सहकारिता मंत्रालय, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है सहकारिता मंत्रालय। सहकारी आंदोलन को मजबूत करने के लिए केंद्र सरकार ने सहकारिता मंत्रालय बनाया है। अलग प्रशासन, कानूनी और नीतिगत ढांचा प्रदान के लिए यह सहकारी मंत्रालय बनाया गया है। नया मंत्रालय कृषि, सहकारी और किसान कल्याण विभाग कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय से अलग किया गया है। यह प्रक्रिया सरकार के सहकार से समृद्धि के विजन को साकार करने में मदद करेगी। और निर्मला सीतारमण ने दो हज़ार बीस, सॉरी, दो हज़ार इक्कीस बाईस के बजट सत्र के दौरान यह अलग से सहकारिता मंत्रालय बनाने की घोषणा की है। और यह जो कानूनी प्रक्रिया है, मतलब अलग, जो अपना ये मंत्रालय बनाते हैं, इसके लिए भारत सरकार व्यवसाय का आवंटन तीन सौ बासठ संशोधन नियम दो हज़ार इक्कीस के तहत नए नियमों के निर्माण के माध्यम से नया मंत्रालय है जो भारत सरकार व्यापार नियम आवंटन उन्नीस सौ इकसठ में संशोधन करता है। राष्ट्रपति के संविधान, राष्ट्रपति ने संविधान के अनुच्छेद सत्तर के खंड तीन द्वारा प्रदत्त अपनी शक्तियों का प्रयोग करते हुए संशोधन को मंजूरी दी है। संशोधनों को कैबिनेट सचिवालय द्वारा अधिसूचित किया गया था और ये तुरंत लागू होंगे। जो मंत्रिमंडल का सचिवालय है और जो कैबिनेट सचिव हुए हैं राजीव गाबा। इसके अलावा सरकार लोक उद्यम विभाग को वित्त मंत्रालय के अधीन लाती है। जो लोक उद्यम विभाग है वो वित्त मंत्रालय में मर्ज हो गया है। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, कोयला मंत्रालय के आंकड़े के अनुसार वित्त वर्ष दो हज़ार इक्कीस में भारत का कोयला उत्पादन कितना घटा है? इसके ऑप्शन हैं पाँच परसेंट, तीन परसेंट, दो परसेंट, नौ परसेंट। इसका राइट आंसर है दो परसेंट। कोयला मंत्रालय के आंकड़े के अनुसार वित्त वर्ष दो हज़ार इक्कीस में जो भारत का कोयला उत्पादन है दो पॉइंट जीरो दो प्रतिशत से घटकर मतलब सात सौ सोलह पॉइंट जीरो आठ मिलियन टन हो गया है। यही आंकड़ा दो हज़ार उन्नीस बीस में सात सौ तीस पॉइंट सतासी मिलियन था। जो छत्तीसगढ़ में सबसे अधिक।
सबसे अधिक एक सौ अट्ठावन पॉइंट चालीस मीट्रिक टन कोयला होता है, वही दर्ज हुआ है। इसके अलावा उड़ीसा में एक सौ चौवन पॉइंट एक सौ पचास मीट्रिक टन, मध्य प्रदेश में थर्ड स्थान पर एक सौ बत्तीस पॉइंट पाँच सौ इकतीस मीट्रिक टन और झारखंड में एक सौ उन्नीस पॉइंट दो सौ छियानवे मीट्रिक टन उत्पादन किया गया। कोयला उद्योग भारत की रीढ़ है। यह भारत की वाणिज्यिक प्राथमिकता ऊर्जा आपूर्ति में लगभग 58% का योगदान देता है और कोयला आधारित बिजली भारत में उत्पन्न बिजली का 70% से अधिक योगदान देता है। जो कोल इंडिया है, जो ये कोल इंडिया है, ये भारत में अकेले 83.26% हिस्सा है, उत्पादन करता है। और कोयला मंत्रालय केंद्रीय मंत्री हैं प्रहलाद जोशी, धारवाड़ कर्नाटक से इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है। इसके अलावा निष्ठा कार्यक्रम को लागू करने में जम्मू कश्मीर अव्वल पर है, टॉप पर है। और इसके अलावा पर्यटन मंत्रालय और यात्रा ने आतिथ्य और पर्यटन क्षेत्र को मजबूत करने के लिए एक एमओयू साइन किया गया है। यह पर्यटन मंत्रालय प्लस किसके साथ है? यात्रा के साथ। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, आठवीं ब्रिक्स शिक्षा मंत्रियों की वर्चुअल 2021 की बैठक की अध्यक्षता किसने की? के ऑप्शन है अनुराग ठाकुर, संजय शामराव धोत्रे, स्मृति ईरानी, निर्मला सीतारमण। इसका राइट आंसर है संजय शामराव धोत्रे। आठवीं ब्रिक्स शिक्षा मंत्रियों की वर्चुअल 2021 की बैठक की अध्यक्षता संजय शामराव धोत्रे ने की। पांच ब्रिक्स सदस्य देशों के शिक्षा मंत्रियों ने इस बैठक में हिस्सा लिया है। मंत्रियों ने उच्च शिक्षा और तकनीकी और व्यावसायिक शिक्षा और प्रशिक्षण के में अपने अकादमिक और अनुसंधान सहयोग को मजबूत करने के लिए एक संयुक्त घोषणा हस्ताक्षर किए हैं। ब्रिक्स, इसकी स्थापना 2006 में हुई। ब्रिक्स में भारत, दक्षिण अफ्रीका, रूस, चाइना, ब्राजील ये देश शामिल हैं और 2021 की अध्यक्षता भारत के भारत ने की है। इसके अलावा गिरिराज सिंह ने एक्वा किसानों के लिए मत्स्य सेतु लॉन्च की है। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, हाल ही में कौन से बैंक ने आर I D F योजना के तहत गोवा को अट्ठाईस सौ इक्यानवे पॉइंट पंद्रह लाख रुपए मंजूर किए? इसके ऑप्शन है World Bank, NABARD, I M F, I D B I. इसका राइट आंसर है नाबार्ड। नाबार्ड बैंक ने आर I D F के तहत गोवा के दो हज़ार आठ सौ इक्यानवे पॉइंट पंद्रह लाख करोड़ रुपए मंजूर किए हैं। नाबार्ड की स्थापना 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी में हुई। इसका हेडक्वार्टर मुंबई, महाराष्ट्र में है और इसके जो अध्यक्ष हैं वो गोविंदा रुजुलु चिंताला है। NABARD National Bank for Agriculture and Rural Development Bank. इसके अलावा ऋण समाधान प्रदान करने के लिए एच डी एफ सी के साथ फ्रियो ने गठजोड़ किया या समझौता किया है। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, हाल ही में कौन से भारतीय अर्थशास्त्री को 2021 के लिए होबाल्ट रिसर्च अवार्ड मिला? इसके ऑप्शंस हैं कौशिक बसु, रघुराम राजन, अमर्त्य सेन, आशीष सुब्रमण्यम। इसका राइट आंसर है कौशिक बसु। ये है कौशिक बसु। कौशिक बसु आ, को 2021 के लिए होबाल्ट रिसर्च अवार्ड मिला है। कौशिक बसु आ, ने इस जो अवार्ड में कौशिक बसु को साठ हजार यूरो नगद पुरस्कार दिया गया है। कौशिक बसु एक अर्थरा एक अर्थशास्त्र के प्रोफेसर हैं और ये कार्ल मार्क्स कर्नेल विश्वविद्यालय में अंतर्राष्ट्रीय अध्ययन के प्रोफेसर हैं। P V S L N Murthy को एन ई डी एफ के नए अध्यक्ष और एमडी नियुक्त किए गए हैं। इसके अलावा हमारा आज का अगला क्वेश्चन, एएफसी महिला एशिया कप फुटबॉल टूर्नामेंट की मेजबानी कौन करेगा? इसके ऑप्शंस हैं मुंबई, पुणे, पंचकुला, ए और बी। इसका राइट आंसर है ए और बी। एएफसी ये महिला एशिया कप फुटबॉल टूर्नामेंट की मेज़बानी करेगा एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन। पहले भुवनेश्वर और अहमदाबाद थे, उन्हें बदलकर अब मुंबई और पुणे चुना गया है। 20 जनवरी से 6 फरवरी 2022 तक तीन फुटबॉल स्टेडियमों में कौन कौन से? अंधेरी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स मुंबई में, डीवाई पाटिल स्टेडियम नवी मुंबई और छत्रपति खेल परिसर पुणे में एएफसी के गेम होंगे। एएफसी के जो अन्य टूर्नामेंट है, जापान ने 2018 में एएफसी महिला एशिया कप जीता जो ओमान और जॉर्डन, ओमान जॉर्डन में आयोजित किए गए थे। इसके अलावा कतर 2019 एआईसी जो कि एएफसी पुरुष जो गेम हुए थे उन्होंने जो कि अबू धाबी में आ, वो किया गया था, आ, जीता गया, अबू धाबी यूएई में आयोजित किया गया था। इसके अलावा चीन 2023 में एएफसी एशियाई कप मेज़बानी भी करेगा। एएफसी एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौवन में हुई। इसके अलावा कि जो प्रेसिडेंट सलमान बिन इब्राहिम अल खलीफा बहरीन से और हेडक्वार्टर कुआलालंपुर मलेशिया में है। हमारा आज का अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय विद्यार्थी दिवस 2021 कब मनाया जाता है? इसके ऑप्शन है सात जुलाई, आठ जुलाई, नौ जुलाई, दस जुलाई। इसका राइट आंसर है नौ जुलाई। नौ जुलाई का राष्ट्रीय विद्यार्थी दिवस 2021 मनाया गया। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये करंट अफेयर सेशन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए एंड वीडियोज़ को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you.